ये मेरा प्यारा गुलू साथियो पिछले बार मैंने बच्छो की टोपई आपको बताए थी इसकी चड़ाए में आपको नापके बता देती। यह जो गत्य की चड़ाई है इसको आप बढ़ा दे सकते। यह मेरा 3-ply का हूल है, जो मैंने पिछल बार बहुत चीजों में योज हो सकता है, यह आपके जो हम पोचू बनाते हैं, चलिए, अब हम शुरू करते हैं, यह देखें, यह यान हमने जो लिया है हूल, सबसे पहले हम यह लेते हैं, ठीक है, इसके अंदर से निकालके, यह है, यह है लो दोस्तों, एक बार फिर, हम्कृती टिटोरियल में आपका स्वागत है, और मैं आपकी प्यारी मालूदी नमस्कार, और यह मेरा प्यारा गुल्ळू है, यह भी आपको नमस्कार कह रहा है, तो दोस्तों, आज मैं जो आपको सिखाने जारी हूँ, यह इसको मेटD ये बच्चों बना सकते अब चलिए दो ऌसको शुरू करते हैं इस दस्ताने को या को शुरू करने के लिए हमें किस-किस चीजों की जरुद पड़ेगी मैं आपको जल्दी से बताती हूँ यह हमारा उन है इस उन को बिनने के लिए हमारी यह 10 नंबर के सलाई है और इस डौरी को यह जो डौरी है यह बांदने वाली है इसको हम बच्चे की कलाई में बांदते इसको रोकने के लिए इसको बनाने के लिए हमने ये क्रोश्य का इस्तिमाल किया है और इस डोरी को हम डालने के लिए इस जो मैंने ये नेट बना रखी है जाली बना रखी है इसको डालने के लिए ये हमने एक आलपीन की जरुवत पड़ेगी आपको और लास्ट में ये हमार नीडिल है जो हम इस पूरे दस्ताने को सिलेंगे चलिए पेरा हम शुरू करते हैं शुरू करने से पहले हम आपको बता दें कि हमने इसे पांच भागों में बाटा है सबसे पहले मैंने इसमें बॉर्डर भीना है ये बॉर्डर उसके बाद मैंने ये जाली बनाई है दूसरा पार्ट हमारा जाली का है दूसरा बाग तीसरा भाग हमारा ये बच्चे कि ये जो हतेली बोलते है ये है और जो ये सबसे लास्ट फारबा Zeus I just गठाएंगे यह जो दस्ताना है यह साल के बच्चे के लिए गताने के लिए मैंने इसे बनाया है और चलिए अब हम फंदे डालना शुरू करते हैं मैं 16 फंदे डाल नहीं हूं लेकिन आप 32 फंदे डालिएगा ठीक है क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती इस कारण से मुझे छोटे छोटे पार्ट्स में आपको बताना पड़ेगा तो यह है मैंने फंदे डाले हैं 16 एक दो तीन पंद्रव 16 यानि कि यह 16 फंदे मेरे 32 फंदे के बराबर हैं अब हम बॉर्डर बनना शुरू करते हैं बनाना बॉर्डर बनाने के लिए हमने यह 16 फंदे डाल लिये हैं अब हम एक स्लाइ सीधी सीधी बिनेंगे अच्छा पिसले बात गोलू ने मुझे टोका था यह सीधा उल्टा सीधा उल्टा क्या होता है सीधे का मतलब होता निट और उल्टे का मतलब होता पर्ड यानिकि निट अगर हम इंग्लिष में कहते है राती यह सीधा है यानिकी निट तो एक स्लाइ हमने सीधी शीधी स्लाइड बिन लिए है यह यह मैने 16 फंदे डाले है आब 32 पंदे डालो ले हैं यह मैंने बिली अब आती है उल्टी सलाय यानि की पर्ल ठीक है अब हम यहां से उल्टी सलाय में हम बॉर्डर बिनना शुरू करते हैं बॉर्डर बिनना आपको आए गया होगा मैंने कहीं वीडियो में आपको बताया हैं तो एक हो गया उल्टा और यह हो गया सीधा यानि की पर्ल और नेट होगया सीधा और ये होगया उल्टा ये सीधा और ये सीधा ऐसे करते हुए हम पूरी सलाइ को कम्प्रीट करते हैं पूरी रो को हम complete कर लेते हैं यह देखिए मैंने यह complete कर ली ठीक है तो border बिना आपको आते ही है फिर जह हम सीधे मागें तो जो उल्टा है यहनि कि जो पर्ल है उसको हमने उल्टा बिना और जो निट है सीधा उसको हमने सीधा ही बिन लिया एक शलाई हम आपको एक रो और बन के दिखा देते हैं फिर उसके बाको आप भी पूरा बिनेंगे यह इस तरह से कटते हुए हम बारां रो बनाएंगे यहनों कि बारा स्लैक बॉॉर्डर के लिए बिनेंगे ठीक है तो यह मैंद्व है 2 द्वाकत नाय कॉंप्लीट कर ली है ठीक है यह देखिए यह मैंने यह दो स्लाई कम्प्लीट कर लिये हैं ठीक है यह देखिए अब आप भी 10 रौ आपको बिननी पड़ेगी तब तक आप भी बिनीे और मैं भी बिनती हूँ यह देखिए मैंने इसको 12 रो बिन लिये इसमें आपने भी बिन लिये होगा क्योंकि यह मैंने छोटे उसमें बिना ह और आप 32 फंदों में बिनेंगे अब इसके बाद जो second part होता है first part complete हो गया अब second part में हमने बताया था कि जाली डालनी आपको बतानी होगी ठीक है कैसे डालते हैं एक मैंने सीधा लिया ठीक है और पिछले बार में आपको जाली बनानी बताया थी इस फंदे को मैंने एक सीधा लेने के बाद मैंने धागे को यहनि उल को आगे किया और 2 फंदे का कि एक फंदा कर दिया ठीक है चलिए इससे पहले मैं इक चीज आपको और बता दू जो मैंने आपने जो मैंने बना के आये थे यह देखे यह मैंने जो देष्टा ने बना रखा उसमें मैंने एक जो रो है वो ऊल्टी-ऊल्टी ले लिए यह थोड़ा शू के लिए तो इसके सबसे पहले मैंने इसको पूरी रो को उल्टी स्लाइस से पिन लेती हूं यानि कि पर्ल जिसे आप बोलते हैं अगर आपको नहीं करना है तो आप नहीं भी आप डाल सकते हैं लेकिन बस यह कि थोड़ा दिखने में अच्छा लगता है और चीजें अलग अलग पता लगती है इसलिए मैंने इसको बना तो इधर से आपने करा इसे भी आप उल्टा यहां पसीदा है तो आप भी इसे फिर इसलाई भी नेंगे यह देखिए आप भी इसी तरह से 32 फंदों में बनियेगा अगर आपको दिखाए यह वाला इससा जो मैंने बिना है ठीक है अब हम जाते हैं जाली डालना तो पहले मैंने का यह मैंने इस फंदाव ले लिया सीधा अब मैंने इस उनको आगे किया और द दो का एक फंदा कर दिया हो गया तो यह दो एक फंदा यह हो गया एक फंदा इस दो के दो कम्प्लीट हो गया फिर मैंने आगे यान किया फिर इसको दो का एक करा एक फंदा यहां पर मैंने गटाए तो एक फंदा यहां पर जाली से बढ़ गया फिर मैंने आगे करा ओन और दो का एक करा यह देखिए इसी तरह हम पूरा इस रो को कम्प्लीट करते हैं यह देखिए इस रो को मैंने कम्प्लीट कर लिया है यह सीधर यह हुआ अब हम आगे इसको मैंने इसको यहां पर जैसे मैंने उल्टा बिना और इस रो कम्प्लीट करने के लिए मैंने इसको सीधर सीधर यहने की पूरा निट वाले आग को इस तरह निट करेंगे यहने की सीधर बिनेंगे कि मैंने इस टों को कम्प्लीट कर यहां यहां पर भी इसी तरह का उल्टा उल्टा आया उपर भी अब मेरे देखे ये भी और ये भी अब मेरा second part complete हो गया अब क्योंकि जाली बन गई और ये मेरा second part complete हो गया अब हम चलेंगे third part में यानि कि इस portion को जो बच्चे के हतेली वाला portion है इसको देखेंगे ठीक है अब इसके लिए मैंने सबसे पहले फंदे बढ़ाने शुरू करेंगे तो क्योंकि ये फंदे 32 हैं अब हम 32 फंदे को थोड़ा बढ़ाएंगे अब ये देखे सबसे पहले मैंने दो तेन चार पांच पांच फंदे के बार हम छटे फंदे पे एक फंदा बढ़ाएंगे ये करा और इसके पीछे से ऐसे करके ये फंदा मैंने बढ़ाया आप अगर मैं मेरे उसमें इसमें discussion box में जाएंगे तो फंदे कैसे बढ़ाया जाते हैं एक वीडियो मेरी इसमें देख सकते हैं इसके बाद फिर हमने 1 2 3 4 पांच पांच करने के बाद फिर छटे में मैंने एक फंदा देखे छटे वाले मैं ऐसे डाला फिर पीछे से ये देखें ये देखें पीछे स इसी फंदे में एक पंदा यानि कि एक पंदे के दो फंदे कर दिये बढ़ी गया फिर एक दो तीन चार क्योंकि इसमें फंदे कम है इसलिए आपको पांच-पांच पंदे के बाद छटे में बढ़ाया फिर मैंने पीछे से पीछे वाली सिलाई हमारी ये पूरी उल्टी रहेगी यानि कि इसको मैंने पूरी उल्टी उल्टी सिलाई बिन लिए उल्टी उल्टी सिलाई ये पूरी बिन लिए है फिर दुबारा फंदे बढ़ाएंगे आपकी मैंने 6 में बढ़ायते छटे फंदे पर आपकी हम पांचे फंदे पे बढ़ाएंगे या आप यह ऐसे भी कर सकते हैं आप पांचे फंदे को पहले बढ़ां देखेंगेघ मैंने फिर से देखें जासे हम बिनते हैं और एक पीछे ये देखे एक पीछे से डालके मैंने इस लाई को पीछे से डाला और एक फंदा ये बढ़ा दिया मैंने कि एक फंदे के दो फंदे कर दिये और फिर हमने एक, दो, तीन, चार फंदे बढ़ाने के और भी तरीके हैं जैसे मैंने तो इसी फंदे को तो आप ऐसे भी और ये करा और पीछे से इस वंदे को भी आपने बिल लिया तो इस तरह भी आप बढ़ा सकते हो जो भी आपको ठीक लगे फिर से 1,2,3,4 और ये 4 करने के बार फिर जैसे हमने अभी बताया ठाब है ऐसे भी बढ़ा सकते हो ये जो नीचे अला हुंद है इसको ऐसे लिया ठीक है और इस फंदे को भी बेल लिया यह देखिए ठीक है तो दोनों तरफ से आप फंदे को बढ़ा सकते हैं जो भी आपको ठीक लगता है जो भी आपको जिससे भी आपको सुईधा मिलती है आप ऐसे ही फंदे बढ़ा सकते हो फिर इस पीछे वाली मैंने को उल्टि उलती लें लेंगी ये अब ये देखिए ये मैंने पूरी सीलाई इसको उल्टी-उल्टी बिन लियां ये देखिए अब ये हो गया अब हमारे पंदे बढ़ चुके हैं कि अब धो स्लाई को मैंने ये बिन है दो रो बिन चुके हैं और हमें 12 रो और बिननी है यानि कि 14 रो हमें यह बीच का जो portion है ये 14 रो 14 स्लाई हमें यहां से यहां तक बिननी होगी, ठीक है, यह देखें, दो बिन चुके, और 12 स्लाई हमें 12 रो और बिननी है, चलिए, आप तपते ही बिननी है, और हम भी बिनके आपके पास लाते हैं, चलिए साथियो, ये मैंने जाली ये बिनने के बाद, जाली के बाद मैंने यह 14 स्लाइ बिल ली है यह मैंने पहले से ही बिनके रखा हुआ था ठीक है इसमें बॉर्डर आगया जाली हो गई और यह हमारा यहां से यहां तक के जो 14 रू है वो हमने बिल ली है 14 रू में क्योंकि यह 32 होंदे हैं आप देखिए कि टोटल फंदे किते हैं एक दो तीन चार पांचे साथ आठ नौ जैस वारा तेरा चौदा पंदरा सूला सत्रा ठारा उनीस वीज इकेस बाइस तेईस चौविस पचीच अबिस अत्रा एटाइस उन्ती तीस तीस इस बतीस त ताली बयाली तिताली चवालीस यहनि 44 यह फंदे है ठीक है अब देखिए क्या करना अब हमारा उपर का यानि की यह वाला पोशन शुरू होता है जिसको हम पूर्थ पार्ट करते हैं तो हमने अलगलों पार्ट में बाजा था अब इसमें हम फंदे को घटाना शूरू करते है तो जैसे मैंने पहले करा था यहां पर जिस साफ से फंदे बढ़े थे आप यहां पर उसी साफ से फंदे घटाएंगे सबसे पहले दो तीन चार यह हो गया 1 2 3 4 और 4 के बाद हमने पाच्वे में एक पंदा कटाया यहनि 2 का एक करा ठीक है फिर एक, दो, तीन, चार फंद में बिरने के बाद पांच्वे में हमने डो का एक हमने एक बार्ध के पंदा उसके बगलवाला फंदा लेकर इसको ऐस على गयर के फिर 6 फंद नेसाए के करने फ्हिसमाया जाए टीक है इसको घटाया, फिर एक, दो, तीन, चार, फिर मैंने दो का एक करा, आप लो भी करते जाएए, एक, दो, तीन, चार, पांच वाँ उसके बगल वाला फंगा लेते वे घटाया, फिर एक, दो, तीन, चार, ये, पांच, फिर एक, दो, तीन, चार, फिर दो का एक करा, ये घटाया, ये दो पंदे बच्चे मैं इनको ऐसे ही बिन लिया, अब उल्टा पंदा, अब उल्टी जो सलाई है, ये मैंने पूरी ही उल्टी उल्टी बिनी, ये देखे, पूरी ही मैंने उल्टी उल्टी बिनी, आप भी ऐसे ही बिनते रही हुआ है यह स्लाइ मैंने कंप्टीट कर दिया ठीक है अब देखिए पहले मैंने चार पे घटाए था मतलब पांचे बंदे पे अब हम चार पे घटाएंगे दो तीन चौथा पंदा उसके बगल में एक पंदा उल लिया तो दो का एक हो गया यहने कि डिक्रीजिंग आउडर में हमने इसको घटाना शुरू कर रहा तीन फिर दो का एक कर रहा यह दो फंदे क्लास में बचे इनको हम ऐसे ही देल लेंगे फिर उल्टी सलाई हमने उल्टी हुई ही उल्टी बिन ली पूरी यह र मुझे उमीद है कि जो मैं आपको सिखा रही हूँ वह आपको समझ में आ रहा होगा प्लीज मुझे अपनी जो राय है वो मुझे जरूर अपने मेरे कामेंस पाप में लिखियेगा तैकि मैं भी जो सुधार कर सकूँ ठीक है अब आँ देखिये वहाँ पर तीन अब हमने लिया तीन के बाद 2 करा तीसरे के बाद मैंने एक गटना है यानि पहले चाल लिये थे पांच में लेगे घटा फिर 3 का के चौदे में घटा अब 2 के दो लेने के बाद तीसरे में घटा यह तीस तरह गया रेक दो ठीक है फिर उसी तरह जैसे पहली पहली हमने रो में किया था इसका भी पूरा हम उल्टा-उल्टा बिनेंगे देखिए धीरे-धीरे हमारे पंदेर कम हो रहे है अब क्या है एक है उसके बाद एक बिनने का बद यह देखिए मैंने दो में आया फिर एक का दो बन दे फिर एक बिना फिर दो का एक करा फिर एक बिना फिर दो का एक करा फिर एक बिना फिर दो का एक किया यह देखे दो का एक कर दिया फिर एक बिना फिर दो का एक करे फिर यह सीधे फिर इसी थरे पीछे की जो रो है उसको हम उल्टा-उल्टा करेंगे यह देखे कम्प्लीट कर लिया अब है अब पहले क्या किया था अब लास में बचा एक के बाद अब हमने हर अपंदे को दो का एक कटते जाएंगे यह देखे हर स्लाई में यह पूरी स्लाई हमें दो का एक करेंगे यह देखे यह पूरा हमने इस लाई को दो का एक कर दिया यह आया अब देखिए हमार पर कितने फंदे बचे इसको काउंट करिए अब हमारे पास साथ पंदे बचे हैं आठ पंदे बचे एक दो तीन चार पंच शे साथ जलिए अब हम इन पंदों को बंद करते हैं जैसे इसमें हमने इन पंदों को बंद किया इसको भी अब इसके लिए थोड़ा सा हमें लंबा जो ये वून को थोड़ा लंबा लेके अपने हिस्से नीडल से कैची से काटनो होगए ठीक है अब हम नीडिल लेंगे और इस नीडिल में हम वून को डालेंगे अब इसका सीधे सीधे देखे यहां से हम इस नीडिल में फंदों को डालना शुरू करेंगे क्योंकि इस पर फंदे कम है तो आप इसको हटा दीजे और धीरे से इसमें से नीडिल डालते हुए अब इदर लाओए ठीक है अब इसको धीरे से खीच हो गया है अब इसको भी तुबारा फिर हम इसमें डाल दें ताकि मजबूत हो जाए इस अब इसको खीचे धीरे-धीरे इसको खीचते हैं और इसे भी खीचना शुरू कर देते हैं यह लेगे अब इसको टाइट से खीच लेंगे दोनों अब इसी धागे को हम आगे तक सिलेंगे इसी धागे से यह देखिए सिलना शुरू करेंगे इस दोनों पाट को एक साथ जोड़ेंगे इधर का लेंगे जो इधर का लास का पंदा है इसका और यह आपको यह दीख रहा हूं ना इन दोनों का आपस में ऐसे जोडते हुए हम इस तन को सिलेंगे यह रेखिए ठीक है अभी मैं क्योंकि यह तो एक छोटा सा आइटम है लेकिन जब हम सिलाई करते हैं किसी बड़े जैसे चैन स्वेटर को सिलते हैं बडे स्वेटर को सिलते हैं यह जो भी प्लोवर हम बना रहे हैं चल लेडि Hauptol या और भी बच्चों के भी जैसे यह तो बहुत चोटी चीज इसको तो मैं ऐसे झी लेता हैं उनको कैसे छिला जाता है सफाई से वो मैं आपको अपनी नेक्स वीडियो में बताऊंगी कि कैसे हम स्वेटर को सिलते हैं ठीक है अब देखिए यह यहां पर ज्यादा बच्छा वह न इसको भी हम काट देते हैं यह देखिए काटा और इसको धागे को हम ऐसे ही रहने देते हैं ताकि इसी के सासर्च को भी सिलना है यह देखिए यह हमने पूरा का पूरा जो दस्ताना है बच्छों का सिल देते हैं एक साल के बाद दो साल तक भी आप इसको पहना सकते हैं दो साल के लिए यह तो एक साल का हो गया दो साल के लिए आप 34 फंदे डाल सकते हैं 36 भी डाल सकते हैं बच्चे का लेकिन दो साल के बाद तो ये आप फिंगर वाले दस्ताने बच्चों को पहना सकते हैं 3 साल के बच्चों को ठीक है और अगर आप तीन महने के बच्चे के लिए आप ये दस्ताने को बनाएंगे तो आप उसमें 30 फं और 20 की यह जो तीस बंदे डालके यह जो आपका बॉर्डर है बॉर्डर इसमें बारा करा आप देसकर लीजेगा बॉर्डर से बहुत ज्यादा अंतर नहीं पड़ता है और फिसके बाद जाली ऐसी बनेगी और यहां पर आप जैसे यहां पर मैंने 14 रो ली हैं आप वहां पर इसको 10 रोल ले सकते हैं तीन मैने आप 6 मैने के बच्चे का बनाएंगे तो दू और बढ़ा दे इसी तरह आप छोटा बढ़ा भी बना सकते हैं यह देखे मैंने फिर इसको थोड़ा ऊपर तक सिल लिया बीट करके यह देखे यहां पर हमने करके अब इसको हम यही पर कैच असब की से कार्ड देखता है यह देखे इसको ने पल्टा कि कितना सुन्दर इसी के बराबर यह देखे बनके तैयार हो गया अब हमारा जो यह तो 4 par't भी complete हो गया ठीक है यह देखें 4 part complete होने के बाद अब हमारा six part में हमने आपको बताया था कि हम यह dory बनाएंगे यह देखें ठीक है अब इसको मुँँ इधा लग देते हैं अब हम बनाते हैं डory डory बनाने के लिए अब हमें जबत पड़ेगी में पिछले बार भी किसी वीडियो में बताया था इसको लेके ये मैंने इसके अंदर से फसाया कि देखे इसमें लपेटा और पेटने के बाद इसके अंदर से मैंने ओल को निकाला और यह मैंने गाठ बना के इसको खीर दीजे अब इसको हमने हाथ में लपेटा और असी पंदे, मैंने क्रोश्यर से असी पंदे डाले एक, दो, तीन, चार चार पंदे को बिनने के बाद हमने दुबारा क्योंकि अभी इसमें जैसे मैंने छोटा सा एक फूल बना रख़ा है इसमें मैंने 4 पंदे के पिर ये एक पंदे में डाले के इसको रॉंड कि इस लोब को ऐसे राउंड करके गोला सा बना लिया है अब इसमें इसी में जो राउंड सा है इसी में हम आने पांच-छे बार मैंने कुरूश्या को पंदे पर कुरूश्या को फिर इसी राउंड में डालके यह देखिए, पंदे को इस तरह से गोल-गोल करके घुमाया है, यह देखिए, यह देखिए, यह देखिए, आई यह मेरा छोटा सा इस तोरी के लाइक फूल बन गया, अब इस वाले जो इसको भी इसके साथ लेके हमने इसको लेके बिन लिया है, यह, ठीक है, इसको चाहो तो यहीं पर काट लो या इसके साथ हम आगे भी बढ़ा सकते हैं, तो एक दो, चाहर तो यह बन कहते हैं, दो यह च्छे, साथ, आठ, नौ, देस देस, आठ, नासी और यह असी, असी करने बाद, एक, दो, तीन, चौथे वाले पंदे में, फिर जैसे हमने उसमें किया था, इस हमने गोल गोल, एक राउंड सा फूल बनाया था, इसमें भी हम इसे करके, चौथे उसमें करके, एक राउंड सा फूल बना देंगे, गोल गोल करा में और जो गैप है बीच में उसमें हमने एक करीब चार-पांच बार मैंने क्रोश्या को इस इस होल में डालके इसको घुमा दिया है अभी जैसे जैसे आगे वीडियो और आएंगी मैं क्रोश्या के आप बच्चे चे फूल कि चिकाऊंगी ठीक है यह देखिए बन गया अब हम इसी को यहां पर बंद कर देंगे यहां से हमने काटा इसको मैंने इसको बंद कर दिया और इस वाली तूल को हम एक दो दपे काट और लगाते हैं ताकि यह खुले ना इस पर फसा के अब ऐसी करके निकाल ना इस एक दपे और इसको किया क्लिए इसको यहां पर लोस कर दिते हैं यह पर आपने इसको काट दिया तो साथि यह आपकी दोरी बन के त्यार हो गई अब हम इसको इस में इस में डालेंगें किया है हो गया है अब यह बीच के इससा कॉन सा हो गया एक दो तीन चार चार जाले अधर हो गयी एक दो तीन चार तो इसके यहां से रधों बीच में जरू करें अब बड़ी ढालने के लिए मैंने कहा है एक गे है इस तरह से यह देखिए हर जाली में हमने सेप्टी पिन को डाला है यह देखिए यह देखिए इसे आसानी से डोली डल जाती है यह देखिए वैसे तो आप बिना इसके भी डाल सकते है निडिल के लेकिन यह था कि इसको और सुविदा के लिए मैंने इसको सुरी एक बीच में छूट गया इसको लास में यह हो गया अब इसको हम सेप्टी पिन को हटा देते हैं यह आपकी डोरी बन के तयार हो गई यह देखिए यह देखिए अब यह जो इसमें निकला इसको भी आप काट सकते हैं यह इसको सपाई से इसको भी यह देखिए यह हो गया यह आपकी दोनों तयार हो गया दोनों इस ताने तो सातियों यह मेरे अच्छे-च्छे सुंदर से मेटन बनके तयार हो गए अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इससे लाइक करिएगा शेयर करिएगा और इसको सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट्स बॉक्स में अपने कमेंट्स जरूर देएं भेजे तो हम और भी सुधार कर सकते हैं थैंक यू नमस्कार कर दो हम आपको मेंट्स बॉक्स मैंट्स बॉक्षणा तो हम बंगर कर दो दो हम आपको प्लीज पार कर सकते हैं